तो हेलो बच्चों, आज देखने वाले हम लोग आपका एक और नया चैप्टर जो आप लोग का चैप्टर नंबर फोर है आपके मैथ्स टू का। बहुत सिंपल चैप्टर है, मेरे हिसाब से चैप्टर नंबर थ्री बहुत ही सिंपल गया होगा आप लोगों को, क्योंकि एक ही एक्सरसाइज में चैप्टर खत्म हो जाता है। आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले चैप्टर नंबर फोर जिसका नाम है bivariate frequency distribution and chi square statistics. तो ठीक है, स्टैटिस्टिक्स बहुत सिंपल है Chi-Square वाला, लेकिन आज का वीडियो जो पूरी तरीके से फोकस होने वाला पहला पार्ट यानी Bivariate Frequency Distribution पर फेस बेस्ड होने वाला है, उसमें बहुत ही इजीली हम लोग सारी चीजों को समझेंगे, क्या क्या चीजें इसमें पूछती है, एक छोटे से एग्जाम्पल के साथ समझेंगे, कुछ क्वेश्चन देखेंगे और इसी एक्सरसाइज को कंप्लीट कर देंगे। बहुत मजा आने वाला है सारी चीजों को देखने के लिए, समझने के लिए। बने रहना वीडियो के एंड तक। तो कैसे हैं आप सभी लोग? I hope you are fine. तो मैं नशा स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल JR College पर। स्टार्ट करता हूं आज का वीडियो, तो फटाफट से इस वीडियो पे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या है आज देखने वाले हैं। तो हम लोग समझेंगे पहले मीनिंग क्या होता है हमारे आ, सबसे पहले Bivariate फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या होता है, क्लासिफिकेशन करेंगे, टेबुलेशन देखेंगे और कैटेगरियल वेरिएबल देखेंगे और, और उसके बाद कंटिजेंसी टेबल देखेंगे। तो ये सब क्या है इसको अपन देखते हैं आगे जब अपन स्टार्ट करेंगे। कैटेगरियल मतलब क्या होता है, कंटिजेंसी टेबल क्या होता है, सब चीजें अपन यहाँ पर देखेंगे। बाद में मार्जिनल फ्रीक्वेंसी देखेंगे, कंडीशनल फ्रीक्वेंसी देखेंगे, सब कुछ इसके अंदर हम लोग को यहाँ पर देखना। तो मैं स्टार्ट करता हूं। सबसे पहली चीज जो आप लोग का मीनिंग है Bivariate Frequency Distribution होता क्या। समटाइम्स हम लोग क्या करने बोलते हैं कि भाई दो दो डबल डबल फ्रीक्वेंसीज को ले लो और उसे टेबुलर फॉर्म में लो और उसे सॉल्व करके बताओ। तो ये सारी चीजें क्या है, तो इसका एग्जाम्पल के तौर पर मैं बता दूं, मान लो कि आपकी क्लास में बहुत सारे बच्चे हैं और उन बच्चों का अगर हाइट और वेट का अगर मैं डिस्ट्रीब्यूशन रेडी कर रहा हूं तो यहाँ पे दो वेरिएबल बनेंगे, हर एक बच्चे की दो वैल्यूज आएंगी, एक हाइट की और एक फ्रीक्वेंसी हाइट की वैल्यूज आएंगी और दूसरी आएगी आप लोग की वेट की। तो इस तरीके से हमारी हर क्लास के अंदर दो दो वैल्यूज निकलेंगे, मतलब हर एक बच्चे की दो वैल्यूज निकलेंगी। अब इसको अगर मैं फ्रीक्वेंसी टेबल में डिवाइड करूं तो दो टाइप की फ्रीक्वेंसी आ जाएंगी, तो इस केस को बोलेंगे अपन Bivariate Frequency Distribution. अब इस केस में हम लोग सॉल्व कैसे करते हैं, तो यहाँ पर एक एग्जांपल लिया मैंने ताकि आप लोगों को चीजें समझ में आ गए। अब इसमें एक फ्रीक्वेंसी को अपन कंसीडर करेंगे capital X and second frequency को कंसीडर करेंगे अपन कैपिटल वाई। जैसे यहाँ पर एक एग्जांपल दिया हुआ है कि देखो आपके यहाँ पर एक बेसिक सा एग्जांपल दिया हुआ है, फिफ्टीन वैल्यूज का एग्जांपल है, जहां पर देखो दो दो वेरिएबल है। एक वेरिएबल है हमारे पास डेली टेम्परेचर इन सेल्सियस, जो अपने अराउंड जो आप आसपास का जो अपना टेम्परेचर होता है, डेली टेम्परेचर 33, 18, 16, 34, 33, 18, 16, 33, 18, 33, 16, 33 ऐसे करते करते 34 तक गया हुआ है। और दूसरा नंबर ऑफ आइसक्रीम sold, कितने आइसक्रीम बेचे गए, तो आप लोग देखेंगे 151, 250, 150, 250 ऐसे करके बहुत सारे आइसक्रीम बेचे गए। अच्छा, यहाँ पर इसे सॉल्व कैसे करना है, तो मैं कंसीडर कर लूंगा डेली एक्सपेंडिचर जो उसको एक्स कंसीडर कर लूंगा और आइसक्रीम सोल्ड को मैं वाई कंसीडर कर लूंगा। तो ये सारी चीजें कंसीडर जैसे ही करेंगे ना तो आप लोग को चीजें एकदम आसान लगने लग जाएंगे। अब देखो आप लोग एक्स की वैल्यू देखो कहां से कहां तक है, तो एक्स है ना हमारे देखो कैसे स्टार्ट हो रहा है, एक्स की जो वैल्यू है वो 33 है, 18 है, 16 है, 34 है और उसके बाद फिर से देखो 34 के बाद वापस से 33 है, फिर 18 है, 16 है, 33, 18, 33, वही है। मतलब देखो यहाँ पर एक कॉमन वैल्यूज है, कौन कौन सी वैल्यूज है, तो सबसे छोटी वैल्यू मैं लिखूंगा सबसे पहले, सबसे छोटी वैल्यू हमारे पास कौन सी, 16, तो यहाँ लिखूंगा 16। उसके बाद कौन सी वैल्यू हमारे पास 18, तो 18। उसके बाद हमारे पास है 33, तो यहाँ पे लिखूंगा 33 और उसके बाद लिख दूंगा 34। क्या क्लियर हुआ ये चीज? उसी तरीके से हम लोग y की वैल्यूज पे जाएंगे, y पे आ जाएंगे। Y हमारे पास क्या है दोस्तों, नंबर ऑफ आइसक्रीम सोल्ड। तो y की वैल्यू पे जरा ध्यान देते हैं, यहाँ पर क्या 250 है, 150 है और क्या है, फिर से 250 छोड़ दो, फिर क्या 400 और क्या 500, आगे बढ़ो 250 150 हो गया 500 150, फिर से रिपीट हो रहा है, मतलब समझ में आ रहा है। तो वैल्यूज क्या है 150, 250, 400 एंड 500। तो y में लिख दो 150, 250, 400 एंड 500। देखो आपने क्या किया, अलग अलग वैल्यूज को अलग अलग तरीके से इस तरीके से लिख दिया। अब इसके बाद आपने टेक्स्ट बुक में देखा रहेगा तो बड़ा ही कंफ्यूजन फील हो रहा था, लेकिन डरने की बात नहीं है। इसको करेंगे हम लोग एक मेथड, यानी कि टैली मार्क के मेथड से करेंगे। तो आप सभी को मेरे हिसाब से टैली मार्क आता होगा, बहुत सिंपल है, बाद में वैल्यूज लिखेंगे। अच्छा, पहली वैल्यू क्या हमारे पास 33 पर 250 है। 33 डिग्री सेल्सियस जिस दिन था ना, उस दिन हमारा जो नंबर ऑफ आइसक्रीम सोल्ड वो 250 सोल्ड हुआ। तो 33 पे आओ, नीचे 250 पे एक लाइन खींच दो, हो गया इतना। उसी के साथ साथ 18 पे 150, 18 पे कितना है 150, तो यहाँ पर एक लाइन खींच दो। आगे बढ़ो, 16 पे 250, 34 पे 400, 16 पर 250, 34 पर कितना है 400, सिंपल यहाँ तक। और क्या उसके बाद कि, किधर पे पहुंच गया, 34 पे 400 हो गया, फिर 33 500, 18 पे 250, 33 पर, 33 पर 500, 18 पर कितना 250, उसके बाद 16 पर 150, उसी के साथ साथ 33 पर कितना हो जाएगा 500। ओके सही जा रहे हैं आप, 33 पर 500 दो बार आ चुका है। देखो यहाँ पर एक आया था 33 पर 500, एक बार यहाँ पे आ गया। आगे उसके बाद क्या 18 पर 150, 18 पर आ जाओ 150 बना लो, इसमें भी दो आ गए। 33 पर 500, 33 पर अगेन 500 आ गया। चलो आगे चलते हैं। 16 पर 250, 16 किधर चला गया, 16 पर 250, ओके डन। आगे 33 पर 400, 18 पर 400, 33 पर 400 ले लेंगे, 18 पर भी 400 ले लेंगे, और 34 पर 500, 34 पर 400, 34 पर 500, 34 पर 400। क्या ये वैल्यूज आप लोग को समझ में आ गई? अब जितनी भी वैल्यूज अपन ने यहाँ पर लिखी सबको नंबर में लिख लेंगे। जैसे यहाँ पर 1 आया, यहाँ पर 2 आया, यहाँ पर भी 2 है, यहाँ पर 1 है, यहाँ पर 1 है, यहाँ पर भी 1 है, ये भी 1 है, ये 2 है, ये कितना है 3 है, ये हमारे पास 1 है। ये 1 और 2 कितनी, बाकी सब जगह डैश डाल देना आपको, बाकी सब जगह वैल्यूज ही नहीं है। अब ये 1 और 2 कितना हो जाएगा 3, ये 2 और 1 और 1 कितना हो जाएगा 4, ये 1 और 1 कितना हो जाएगा 2, 2, 2 और 3 कितना हो जाएगा 5, 2 और 1 कितना होता है 3, यहाँ पे लिख देंगे 3। अब देखो इनको प्लस करो, 3 और 5 7, 7 और 5 कितना होता है 12, 12 प्लस 3 एक मिनट, हाँ 2, हाँ ठीक है 15। देखो फिर से 3 और 5, 3 और 4 7, 7 प्लस 5 हो जाएगा 12, 12 प्लस 3 15।
यहाँ पर फिफ्टीन मिल रहा है, चलो इसको भी प्लस करते हैं ऐसे करके, तो ये वन और टू कितना हो जाएगा थ्री, टू वन वन कितना हो जाएगा फोर, वन वन टू कितना हो जाएगा फोर और थ्री वन कितना हो जाएगा फोर। ये हो गया twelve, twelve plus three fifteen. तो आप लोग को मेरे हिसाब से ये चीज़ें समझ में आ गई, इस तरीके से आप लोग को वैल्यूज को लिखना। अच्छा, ये डायरेक्ट वैल्यूज थी, तो दो टाइप के क्वेश्चन आते हैं, एक अपने इंटरवल के फॉर्म में आता है और दूसरा आता है अपने डायरेक्ट वैल्यूज के फॉर्म में। तो डायरेक्ट वैल्यू वाला मेरे हिसाब से समझ में आ गया। अब बात करते हैं मार्जिनल फ्रीक्वेंसी की। तो मार्जिनल फ्रीक्वेंसी दो होती है। अब अब देखो जैसे यहाँ पर आप लोग को जो टोटल मिला है ना, इसे लिखेंगे अपन एफ ऑफ वाई, और जो यहाँ पे टोटल मिला है उसे बोलेंगे एफ ऑफ एक्स। ऐसा क्यों? क्योंकि देखो एक्स को पैरेलल वाली लाइन ये है, इसलिए ये हो जाएगा एक्स के बराबर, और ये वाई वाले वैल्यू को पैरेलल वाली लाइन है, इसलिए हो जाएगा वाई के बराबर। तो आपको क्वेश्चन ने बोला find marginal frequency of x, क्या बोला हुआ है? Find marginal marginal frequency of x. X की मार्जिनल फ्रीक्वेंसी निकालनी है। तो एक्स की मार्जिनल फ्रीक्वेंसी क्या होती है? एक्स की मार्जिनल फ्रीक्वेंसी बहुत सिंपल है, बहुत ही आसान है। एक्स की मार्जिनल फ्रीक्वेंसी होगी, क्या करना है मालूम है आपको? एक्स का पहला वैल्यू लिख लेना है। क्या लिखेंगे? 16, 18, 33, 34 और यहाँ पे लिख दो टोटल। नहीं लिखेंगे तो भी चल जाएगा, लेकिन लिख दोगे तो ज़्यादा अच्छा है। इसके बाद यहाँ पे लाइन खींच लो, ठीक है, और यहाँ पर भी एक स्ट्रेट लाइन खींच लो ऐसे करके, बीच में भी एक लाइन खींच लो। यहाँ पर क्या आएगा? यहाँ पर आएगा आपका एफ ऑफ एक्स, यानी फ्रीक्वेंसी आएगी। वैल्यूज क्या है? Three four five three fifteen, three four five three fifteen. ये हो गया आपका मार्जिनल फ्रीक्वेंसी ऑफ एक्स। समझ में आया क्या? समझ में आया दोस्तों? जो भी एक्स की वैल्यू उसको उठा के यहाँ पर लिखो, एक्स की जो जो वैल्यूज है, और फाइनली जो आपकी फ्रीक्वेंसी है ये सम करने पर वो यहाँ पे लिख देना। तो ये हो गया आपका marginal frequency of x. Suppose ये पूछा हुआ है मार्जिनल फ्रीक्वेंसी ऑफ वाई पूछा हुआ है, तो सेम वही करना है जो एक्स में किया हुआ है। वाई यहाँ पर लिखो, वाई की क्या क्या वैल्यू है? 150, 250, 400, 500। तो लिखो 150, 250, 400 एंड 500 लिख देंगे यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद उसके बाद टेबल रेडी कर लो फटाफट से। तो यहाँ पर मैं ऐसे करके टेबल रेडी करता हूँ। ये हो गया मेरा कॉलम्स रेडी हो गए। अब रोज रेडी करना है यहाँ पर, तो दो रो रेडी कर दिया मैंने ऐसे करके। अब वैल्यूज को यहाँ पर डाल देंगे। जैसे यहाँ पर क्या आएगा, आप लोग को पता है, आप लोग मार्जिनल फ्रीक्वेंसी ऑफ वाई देख रहे हैं, यहाँ पर मिलेगा आप लोग को एफ ऑफ वाई। वैल्यूज कहाँ से उठाएंगे? देखो यहाँ पर वाई को पैरेलल वाली वैल्यू ये है, तो थ्री फोर फोर फोर, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा हमारे पास थ्री फोर फोर फोर, और यहाँ पर एक और छोटा सा कॉलम ऐड करके यहाँ पर लिखो टोटल, और वो टोटल कितना हो रहा है फिफ्टीन। मेरे हिसाब से आप लोग को मार्जिनल फ्रीक्वेंसी में कोई डाउट नहीं, कोई दिक्कत नहीं। तो इस तरीके से आपको मार्जिनल फ्रीक्वेंसी लिख देना है। अगर बात करेंगे अपन किसकी, अगर हम लोग बात करेंगे अपने कंडीशनल फ्रीक्वेंसी की, तो उसके ऊपर भी चल लेते हैं फटाफट से, उसे देख, उसे देख लेते हैं। तो कंडीशनल फ्रीक्वेंसी क्या होती है? तो आपको एक कंडीशन दिया होगा, find the frequency of x when y is इस, ऐसा कुछ कुछ तो भी दिया रहेगा। फाइंड क्या बोले, कंडीशनल फ्रीक्वेंसी ऑफ एक्स।
Conditional frequency of x when y की वैल्यू कुछ तो भी दी होगी। सिर्फ y की वैल्यू बहुत सारी है, एक दो तीन चार वैल्यू से कोई भी एक वैल्यू सिलेक्ट कर लो। मैं अज्यूम करता हूँ y की वैल्यू 400 बोला होगा, तो y की वैल्यू 400 ले ली। तो कॉलम एक रेडी, एक, एक आप लोग को ऐसा टेबल रेडी कर लेना। हम लोग को किसकी मार्जिनल फ्रीक्वेंसी लिखनी है, x की। तो आप लोग को यहाँ पर x की वैल्यूज लिखनी पड़ेंगी, यहाँ पर लिखेंगे आप लोग x की वैल्यूज। तो आप लोग को याद है अभी जस्ट पिछले वाले स्लाइड पे अपन x की बहुत सारी वैल्यूज देखी है, ठीक है, वो सारी वैल्यूज यहाँ पर अपन लिखेंगे, ठीक है। इसको जरा सा करीब में कर लेता हूँ, ओके। तो और यहाँ पर क्या लिखेंगे, फ्रीक्वेंसी लिखेंगे। फ्रीक्वेंसी कैसी फ्रीक्वेंसी, चलो चेक करते हैं। अभी मैं आप लोग को समझाता हूँ क्या लिखना है आप लोग को। Conditional frequency of x when y equal to 400। तो y की वैल्यू 400 पे चले जाओ, y की वैल्यू 400 ये रही, y की वैल्यू 400 ये रही। यहाँ पर x की वैल्यू क्या है, x 16 पर कुछ भी नहीं है, 18 पर 1 है, 33 पर 1 है, 34 पर 2 है। तो 16, 18, 33, 34, 16, 18, 33, 34। और इधर पे क्या आएगा, अब किसके लिए लिखना है अपने को, 400 के लिए, तो डैश वन वन टू, तो यहाँ पे लिख दो डैश वन वन टू। अब क्या कर देना, यहाँ पे लिखो टोटल, और इसका टोटल कितना दिया हुआ था 1 2 3 4, तो बस इस तरीके से लिख देना। अब इसी का उल्टा भी पूछता है, conditional frequency of y when x की वैल्यू मान लो कि अपने को दे दी है 33, तो x की वैल्यू 33 वाला आपको कॉलम सिलेक्ट करना है। इसमें जो भी y की वैल्यू, y की 150 पे डैश, 250 पे 1, 400 पे 1, 500 पे 3 और टोटल 5, इस तरीके से आप लोग को हॉरिजॉन्टल में आप लोग का टेबल रेडी कर देना। तो मेरे हिसाब से कंडीशनल और मार्जिनल फ्रीक्वेंसी में आप लोग को कोई भी डाउट नहीं है। अगर डाउट होगा दोस्तों कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर पूछ लेना। तो ये पार्ट क्लियर हुआ, ठीक है। तो मेरे हिसाब से अब हम लोग बढ़ सकते हैं हमारे क्वेश्चन पे, फटाफट से उससे भी कंप्लीट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा। यहां पर अपने को पहले क्वेश्चन में क्या दिया उसे बहुत अच्छे तरीके से रीड करना। Following table gives the income and expenditure of 25 families. यहां पर ना x रिप्रेजेंट कर रहा हमारे इनकम को और y रिप्रेजेंट कर रहा हमारे एक्सपेंडिचर को। हम लोग को ये टेबल दे दिया हुआ है, क्या दे दिया हुआ, टेबल दे दिया बहुत ही अच्छे तरीके से। हम लोग करना क्या है, हम लोग को निकालना है सबसे पहली चीज marginal frequency distribution of income and expenditure. Marginal distribution, अब देखो इनकम क्या है, एक्स है, तो हम लोग को निकालना marginal frequency distribution of x and y, दोनों की अलग अलग मार्जिनल फ्रीक्वेंसी निकालनी, बहुत इजी है। कंडीशनल फ्रीक्वेंसी निकालनी है distribution of x when y is between 300 and 400, आराम से कर लेंगे। आगे conditional frequency distribution of y when x is between, ये भी हो जाएगा। और how many families have their income 300 से 300 and more and expenses rupees 400 and less. चलो देखते हैं इसे कैसे किया जाए। स्टार्ट करता हूं एक टेबल ड्रॉ कर कर। तो मैंने ये टेबल ड्रॉ कर देना, इस टेबल पे ही मेरा पूरा का पूरा आंसर टिका हुआ। चलो मैं यहाँ पर फटाफट से टेबल रेडी कर दिया मैंने। यहाँ पर मैं एक ऐसे रेडी करता हूँ, यहाँ पर वैल्यूज आने वाली है, कितनी वैल्यूज है, 3 है, और एक टोटल वाला कॉलम 2, यहाँ पर 3, और फाइनल जो कॉलम है ना वो टोटल वाला है, ठीक है। यहाँ पर एक लाइन खींच दी, यहाँ पर कितनी वैल्यूज है, 1 2 3, यहाँ पर भी 1 टू, तो यहाँ पर कितना थ्री, चाहिए थोड़ा थोड़ा बड़ा भी कर सकते हैं अपन इसको, ठीक है। यहाँ पर अब अपन चीज़ों को लिखते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैं लिखना चाहता हूँ, अब देखो अपने पास दो वेरिएबल्स हैं, पहला वाला है एक्स और दूसरा वाला है वाई। यहाँ पर एक्स और वाई आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे ध्यान दो, यहाँ पर वैल्यूज क्या क्या दी हुई है। यहाँ पर ये 200 से 300, 300 से 400, 400 से 500। यहाँ लिखो 200 से लेकर 300, 300 से लेकर 400 और 400 से लेकर 500। इसी तरीके से यहाँ पर 200 से लेकर 300, 300 से लेकर 400, 400 से लेकर 500। यहाँ पर भी सेम दिया हुआ है। एक्स्ट्रा चीज अपन ने जो कॉलम में ऐड करी उधर लिखेंगे अपन टोटल, और यहाँ पर भी क्या लिखेंगे टोटल लिख देंगे। बात करते हैं वैल्यूज की, तो यहाँ पर सबसे पहली वैल्यू दी अपने को सिक्स, तो इसको नंबर में लिखता हूँ। देखो ये कितना है सिक्स है, ये वैल्यू कितना है सिक्स है, ये कितना हमारे पास वन है, यहाँ पर कुछ भी नहीं है, यहाँ पर फोर है, यहाँ पर भी सिक्स है, इसके बाद यहाँ पर डैश डैश और यहाँ पर कितना है टू है। ऐड करते ये हो जाएगा सेवन, ये हो जाएगा टेन, ये हो जाएगा टू, यहाँ पर सिक्स, यहाँ पर कितना हो जाएगा टेन और ये हो जाएगा अपना वन, और सिक्स कितना होता है सेवन, सेवन प्लस टू हो जाएगा एट। अब देखो ऐड करो, ये हो जाएगा twenty four, sorry twenty four नहीं, एक मिनट, कुछ तो भी एडिशन में अपन ने शायद मिस्टेक की होगी, इसको चेक कर लेते हैं। तो ये हो जाएगा six six one seven, okay, उसके बाद सिक्स सिक्स सेवन नहीं आएगा, सिक्स और सिक्स कितना होता है दोस्तों ट्वेल्व होता है, ट्वेल्व प्लस वन कितना होता है थर्टीन, तो यहाँ पर मैं थर्टीन लिखता हूँ। उसी के साथ साथ फोर प्लस सिक्स टेन होगा और टू मेरा वैसे ही होगा। इसको ऐड करेंगे तो यहाँ से ट्वेंटी फाइव, यहाँ पर भी सेम प्लस करो सिक्स, ये कितना होगा टेन, और ये हो जाएगा एट और ये कितना हो जाएगा नाइन होगा। मैंने गलती से एट लिखा हुआ, इससे भी करेक्ट करके यहाँ पर नाइन लिखता हूँ। इस तरीके से हमारा क्या होगा, टेबल रेडी हो गया। अब क्या, अब वैल्यूज पे आते हैं। पहला marginal frequency distribution of income and expenditure निकालना है। तो पहले का आंसर यहाँ पर मैं लिखता हूँ, एक छोटा सा टेबल रेडी करूंगा, दो टेबल रेडी करने पड़ेंगे क्योंकि एक्स और वाई दोनों भी लिखना है। तो यहाँ पर मैं एक्स और वाई के लिए टेबल रेडी कर देता हूँ। अब निकालना क्या है, मार्जिनल फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन। तो मार्जिनल निकालना है तो बहुत सिंपल है, यहाँ पर अपने को वैल्यूज को लिखना पड़ेगा। जैसे यहाँ पर मैं लिख देता हूँ एक्स, ठीक है, यहाँ पर आएगा अपना फ्रीक्वेंसी, ओके। चलो अब बता दो मैं यहाँ पर ये क्या है, देखो एक्स को पैरेलल इसलिए ये एफ ऑफ एक्स है, ये वाई को पैरेलल ये क्या है एफ ऑफ वाई है। तो जब एक्स का निकालेंगे तो यहाँ पर लिखेंगे एफ ऑफ एक्स, और जब वाई का निकालेंगे तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, वाई का निकालेंगे तो अपन क्या लिखेंगे यहाँ पर F of Y, frequency of Y, ठीक है। अब वैल्यूज को देखो, यहाँ पर वैल्यूज क्या क्या है, तो यहाँ पर मेरे पास पहली वैल्यू टू हंड्रेड से लेकर थ्री हंड्रेड, उसके बाद थ्री हंड्रेड से लेकर फोर हंड्रेड, उसके बाद फोर हंड्रेड से लेकर फाइव हंड्रेड, उसके बाद यहाँ पर आएगा टोटल। सेम यहाँ पर भी वही टू हंड्रेड से लेकर थ्री हंड्रेड, थ्री हंड्रेड से लेकर, देखो यहाँ पर वाई में भी सेम वैल्यू इसलिए मैं इसको यहाँ पर वैसे ही लिख रहा हूँ फोर हंड्रेड, फोर हंड्रेड से लेकर फाइव हंड्रेड, और यहाँ पर क्या आएगा टोटल आ जाए। तो मेरे हिसाब से इतनी चीज़ें आप लोग को होपफुली समझ में आ गई रहेंगी, इसमें कोई डाउट कोई दिक्कत नहीं है। तो मैंने ऐसे बना ली, इसको भी ऐसे ऐसे कर लिया।
चलो इतना क्लियर हो गया आप लोगों को। चलो फाइनल अब बात करते हैं बाकी चीजों की। अब एफ ऑफ एक्स, एक्स की वैल्यूज को देखो यहाँ पर कितना है, six ten nine twenty five, और वाई को देखो थर्टीन टेन टू और ट्वेंटी फाइव, तो thirteen ten to twenty five ये आप लोग का आ गया मार्जिनल फ्रीक्वेंसी। ये क्या है, मार्जिनल फ्रीक्वेंसी इसका एक्स का, लेकिन एक्स क्या है, एक्स है हमारा इनकम, और नीचे वाला क्या है, same marginal frequency of Y, और वाई हमारा क्या है, एक्सपेंस, यानी एक्सपेंडिचर है। सेम आपको स्टेटमेंट लिखना है। क्या ये समझ में आप लोग को पहला क्वेश्चन, कोई डाउट है यहाँ तक? ठीक है, तो मेरे हिसाब से ये समझ में आ गया। अब बात करते हैं conditional distribution, conditional frequency distribution of X when Y की वैल्यू कितनी दी है, वाई की वैल्यू 300 से 400 दी है। तो फटाफट से एक छोटा टेबल और रेडी करेंगे यहाँ पर। यहाँ पर मैं लिखूंगा एक्स का कंडीशनल फ्रीक्वेंसी लिखना, राइट। तो एक्स की वैल्यूज यहाँ पर आनी चाहिए। अब एक्स और वाई की वैल्यू तो सेम ही है, आपने देखा रहेगा उनकी जो रेंज दिया हुआ था ना, यहाँ पर 200 से 300 था, यहाँ पर 300 से 400 था, उसके बाद 400 से 500 था, और यहाँ पर उसके बाद टोटल अपन लिख रहे हैं, तो यहाँ पर टोटल लिखता हूँ। यहाँ पर आप लोग को लिखना है एक्स, यहाँ पर लिखो एक्स, यहाँ पर लिखो फ्रीक्वेंसी, और टेबल को कंप्लीट करने के लिए लाइन बना दो। यहाँ पर, यहाँ पर ये लाइन बना दी, लाइन बना दी। स्पेलिंग देख लेना, स्पेलिंग का कोई मैटर नहीं, यहाँ पर मैथ्स है दोस्तों, इंग्लिश नहीं है। फ्रीक्वेंसी सी यहाँ पर आना चाहिए, तो सी वहाँ पर नहीं दिख रहा होगा, तो उसे देख लेना आप लोग। ओके, आगे बढ़ते हैं, वैल्यूज पे आते हैं। क्या बोला है क्वेश्चन पे ध्यान देना, सेकंड क्वेश्चन में conditional frequency of X, X की कंडीशनल फ्रीक्वेंसी लिखनी है। जब y की वैल्यू 300 से 400, y की वैल्यू 300 से 400 का है, y रहा 300 से 400 ये, तो अपने को लिखना कौन सा है, डैश फोर और ये कितना है 6। तो देखो यहाँ पे फिर से बता रहा हूँ, y की वैल्यू कितनी है 300 से 400 के बीच में जब है ना, तब अपने को x की फ्रीक्वेंसी लिखनी है। तो क्या आएगा, डैश फोर सिक्स और टेन, तो यहाँ पर आ जाएगा अपना डैश फोर सिक्स, बहुत सिंपल है। तो ये हो गया अपने थर्ड का आंसर, सॉरी बी का आंसर हो गया। अब सी में जो बोला हुआ कंडीशनल फ्रीक्वेंसी ऑफ वाई बोला हुआ है व्हेन एक्स की वैल्यू अपने को दे दी हुई है, तो वाई की वैल्यू देखो यहाँ पर सिंपल सा 200 से 300 एक्स की वैल्यू बोली है, तो 200 300 एक्स की वैल्यू ये है, यहाँ पर वाई की वैल्यू क्या है सिक्स डैश डैश सिक्स। तो आप लोग को यही लिखना है। तो मेरे हिसाब से ये भी आप लोग को आ जाएगा। मैं बताता, मैं यहाँ पर डायरेक्टली इसी में लिख देता हूँ, वाई की वैल्यू सेम यही होती है, इसी टेबल को मैं एक्सटेंड कर देता हूँ। सेम वैल्यूज है, मान लो यहाँ पर ये ये सब वैल्यूज मैंने यहाँ पर सेम लिखी हुई है, और उसके बाद यहाँ पर क्या लिखूंगा मैं, फ्रीक्वेंसी लिखूंगा। तो क्या आएगा सिक्स डैश डैश सिक्स। देख लो आप लोग यहाँ पर चेक कर लो, जब 200 300 अपना वाई एक्स का वैल्यू है तो वाई की वैल्यू कितनी आ रही है दोस्तों, सिक्स आ रही है, मतलब सिक्स डैश डैश सिक्स आ रही है। तो वही मैंने यहाँ पर इसकी कंडीशनल फ्रीक्वेंसी लिखी है। तो आप लोग को ये सी वाला तो समझ में आ ही गया होगा, तो इसको अच्छे तरीके से आप लोग कर लेना। मैं इसको हटा देता हूँ यहाँ से, सी वाला आप लोग को आ जाएगा, डी वाले पे बढ़ता हूँ।
यानी कि फोर्थ वाले पे। How many families have their income rupees 300 and income, देखो ठीक से देखना, इनकम 300 से लेकर और उससे ज्यादा, तो 300 से और इससे ज्यादा इनकम कहां पर, ये मेरा इनकम वाला पार्ट है और ये मेरा एक्सपेंडिचर वाला पार्ट। तो 300 से और 300 से ज्यादा जो इनकम है ये यहाँ पर है, बराबर है, ठीक है। और, और सुनो, और क्या बोला हुआ है, एक्सपेंस जो है ना 400 एंड 400 से कम है, तो 400 कहां पर है ये, और 400 से कम वाला पार्ट ये है, तो 400 एंड 400 से कम जो एक्सपेंडिचर है वो ये वाला पार्ट है। तो इन दोनों में जो कॉमन पार्ट है वो आपको देखना है। जैसे कि अगर मैं इसको, अगर मैं अलग कलर से टेबल बनाऊं, जैसे यहाँ पर देखोगे आप लोगों को क्लियर हो जाएगा अच्छी तरीके से। अगर मैं इसको अलग कलर से टेबल को रेडी कर दूं, जैसे ये वाला पार्ट हो गया यहाँ से यहाँ तक, ये पार्ट हुआ, ठीक है। उसी तरीके से मैं एक और अगर टेबल रेडी करूँ इसके लिए, तो इसका वाला पार्ट होगा यहाँ से यहाँ तक होगा, ठीक है, इतना हो गया। अब दोनों में इसको ठीक से व्हाइट कलर से दिखाता हूँ आप लोग को ज़्यादा समझ में आएगा। ये देखो यहाँ से यहाँ से ये वाला पार्ट, अब दोनों में रेड वाले में और व्हाइट वाले में जो कॉमन पार्ट है ना, वो पार्ट हमारा होगा इसका आंसर। तो देयरफॉर इधर पे लिखेंगे number of families, number of families जिनका इनकम क्या है 300, सॉरी जिसका इनकम कितने से ज्यादा है 300 और उससे ज्यादा है, और एक्सपेंस किससे 400 एंड 400 से कम है। तो वैल्यूज क्या आएंगी 6 1 6 1 4 और 6, तो इनको ऐड कर देंगे। तो 6 plus 1 plus 4 plus 6, 6 plus 1 7 plus 4 11 plus 6 17, तो आंसर कितना आ गया 17। और बहुत ही सिंपल तरीके से ये क्वेश्चन हो गया। तो डेफिनेटली ये क्वेश्चन आप लोग को समझ में आ गया होगा। कोई डाउट है दोस्तों? नहीं, ठीक है, चलो बहुत अच्छी बात है। तो मेरे हिसाब से छोटा सा क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे तरीके से क्लियर होगा। बात करते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की, उसे भी फटाफट से कंप्लीट करते हैं। ओके, ये भी क्वेश्चन सेम टाइप से करना है, बहुत ही आसान होने वाला है, जरा ध्यान देना कैसे किया जाए। यहां पर हमें बोला हुआ है two dice are thrown simultaneously 25 times. ये टोटल अपने को ना टू डाइस को थ्रो किया गया 25 बार। ओके, आगे देखते हैं और क्या दिया हुआ है। पेयर ऑफ ऑब्जर्वेशन और ऑब्टेन, ये ऑब्जर्वेशन मिला हुआ है। Prepare a bivariate frequency distribution table for the above data, also obtain the marginal distribution. Marginal distribution भी ऑब्टेन करना है और अबव डेटा के लिए आपने क्या करना है, सबसे पहले टेबल ड्रॉ करना है। तो bivariate frequency distribution table draw करते हैं फटाफट से। यहां पर मैं सबसे पहले एक टेबल रेडी करता हूं, लेकिन यहां पर मेरे को पहले वैल्यू सोचनी पड़ेगी। अगर मैं पहले डाइस को पकड़ता, फर्स्ट डाई को के जो फ्रीक्वेंसी है उसको मैं पकड़ता हूं एक्स, और सेकंड डाई का जो फ्रीक्वेंसी जो भी वैल्यू है उसको पकड़ता हूं मैं वाई। तो इस तरीके से मैं क्या करूंगा, मेरा फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल बना लूंगा। तो ये Bivariate Frequency Distribution टेबल मैं बना रहा हूं। अब यहाँ पर वैल्यूज को मेरे को देखना पड़ेगा क्या क्या वैल्यूज है। अच्छा, एक्स की वैल्यूज को देखता हूँ, एक्स हमारा कहाँ से कहाँ तक है। एक्स की वैल्यू आ रही है 2 2 5 4 6, तो कोई कहाँ कहाँ आ रही है, 2 आ रही है, 2 फिर से आ रही है, फिर 5 आ रही है, फिर क्या आ रही है, 4 भी आ रही है, फिर 6 है, 3 भी है, और उसके बाद और कुछ है क्या, वन है क्या, one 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 one, कहीं पर भी नहीं है वन। तो यहाँ पर इसकी वैल्यू है two three four five six, ये पांच वैल्यूज है। और y की वैल्यू चेक करते हैं, y की वैल्यू क्या क्या है, थ्री है, फाइव है, फोर है, थ्री है, फाइव है, फोर है। ओके, थ्री हो गया, फाइव हो गया और फोर हो गया, फिर टू भी है और वन भी है। और कोई वैल्यू है कि वन के अलावा one one three five five four five four five three two five, यही है। तो मतलब वन के अलावा कोई वैल्यू नहीं है। तो चलो यहाँ पर फटाफट से मैं एक्स की वैल्यूज को यहाँ पर डिनोट कर देता हूँ, एक्स और वाई की वैल्यूज को। यहाँ पर वेरिएबल लिखता हूँ एक्स, यहाँ पर आएगा वाई। एक्स की वैल्यूज क्या क्या है हमारे पास, एक्स की है टू फाइव, सॉरी सीक्वेंस में लिखते हैं two three four five six, और वाई की वैल्यू वन टू थ्री फोर और फाइव। नीचे अपन लिखेंगे टोटल, यहाँ पर भी टोटल, जगह शायद कम पड़ सकता है, एक बार इसको अच्छे तरीके से दूर दूर कर लेते हैं। ठीक है, एक्स इसको भी कर लेते हैं फटाफट से। आप लोग थोड़ा बड़ा बड़ा टेबल बनाना। ओके चलो वैल्यूज को यहाँ पर पुट करते हैं। सबसे पहला वैल्यू यहाँ पर भी टोटल टोटल लिख लेता हूँ, टोटल और टोटल। ये मिलेगा हम लोग को एक्स, ये मिलेगा वाई को पैरेलल है तो यहाँ पर मिलेगा एफ ऑफ वाई, और यहाँ पर एक्स को पैरेलल है तो ये मिलेगा मुझे f of x, frequency of x. अब यहाँ पर लिखते हैं वैल्यूज को, फटाफट से वैल्यूज लिख लेते हैं यहाँ पर। चलो पहली वैल्यू क्या है, टू पर थ्री, तो टू पे आ जाओ, थ्री पर एक लाइन, सॉरी ये वन टू ही है तो टू पे आ जाओ, थ्री पर एक लाइन आ जाएगा। उसके बाद टू पर फाइव, तो टू पर आ जाओ, यहाँ पर फाइव पे एक लाइन। उसके बाद फाइव पर फाइव, फाइव पर आ जाओ, फाइव पर फाइव ये रहा। उसके बाद फाइव पर फाइव होने के बाद फोर पर फाइव, तो फोर ये रहा, फोर पर फाइव यहाँ पर। उसके बाद सिक्स पर फोर, सिक्स ये रहा, सिक्स पर फोर ये रहा। उसके बाद थ्री पर टू, थ्री की तरह थ्री, थ्री पे टू आ जाएगा। उसके बाद फाइव पर टू, फाइव ये रहा, फाइव पर टू। तो ये वैल्यूज को आप लोग को फटाफट करते हुए जाना। फाइव टू फोर पे वन, फोर ये रहा, वन यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद टू पे फाइव, टू पे फाइव पे ये रहा। उसके बाद सिक्स वन थ्री वन, तो सिक्स पर वन ये रहा, थ्री पर वन ये रहा, थ्री थ्री फोर थ्री, यहाँ पर आएगा थ्री पर थ्री और यहाँ पर आएगा फोर पर थ्री, यहाँ पर हो गया फोर पर फोर पे फाइव, टू पे फाइव, तो फोर पर फाइव यहाँ पर आ गया और उसके बाद टू पर फाइव यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। टू पर फाइव बहुत ज़्यादा आ रहा है, ओके चलो आगे बढ़ते हैं। थ्री पर फोर, टू पर फाइव, तो थ्री पर फोर यहाँ पर और टू पर फाइव, टू पर फाइव ये रहा, टू पर फाइव बहुत ज़्यादा है, ओके। थ्री पर फोर आगे, थ्री पर फोर ये रहा, उसके बाद टू पर फाइव अगेन टू पर फाइव, तो यहाँ पर ये पाँच हो गए। उसके बाद फोर पर थ्री, फोर की क्या फोर पर यहाँ पर थ्री ये रहा, उसके बाद फाइव पर टू, फाइव पर टू ये रहा यहाँ पर, उसके बाद फोर पर फाइव, फोर पर यहाँ पर आ जाएगा अपना फाइव, फोर पर फाइव डन, फोर पर थ्री, फोर पर थ्री ये रहा यहाँ पर ख़त्म करते हैं। उसके बाद टू पर थ्री, तो टू पर थ्री कहाँ गया, टू पर थ्री ये रहा। उसके बाद फोर पर वन, तो फोर पे वन क्या रहा यहाँ पर, ठीक है। चलो एक बार मिला लो फिर से, टू पर थ्री, ओके चलो वैल्यूज को देख लेते हैं, बाद में अपन मैच कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ सबसे पहले अपने डैश, यहाँ पर कितना आ गया हमारे पास वन, यहाँ पर टू, यहाँ पर लिखता हूँ मैं कितना डैश, यहाँ पर लिखूंगा वन, ओके डैश फिर वन, फिर यहाँ पर डैश, यहाँ पर टू, फिर यहाँ पर डैश, फिर यहाँ पर टू, यहाँ पर वन, यहाँ पर थ्री, यहाँ पर डैश डैश, फिर डैश, यहाँ पर टू, यहाँ पर डैश डैश, यहाँ पर आएगा वन। फिर से देख लेते हैं यहाँ पर फाइव है, तो फाइव ये रहा फाइव फाइव, ठीक है, यहाँ पर फाइव लिख देता हूँ, यहाँ पर डैश, यहाँ पर थ्री, ओके यहाँ पर कितना है वन, वन है, आ, तो यहाँ पर वन लिख देता हूँ, यहाँ पर डैश लिख देता हूँ। चलो एक बार चेक कर लेते हैं। हाँ अब देखो टू पर जो फाइव है ना वो कितने हमारे पास है, टू पर फाइव कितने हमारे पास पाँच है, तो टू पर फाइव ये गया, टू पर फाइव किधर है और टू पर फाइव यहाँ पर लाइन पे कुछ भी नहीं, टू पर फाइव ये रहा, टू पर फाइव यहाँ पर गए, टू पर फाइव ये रहा, टू पर फाइव, टू पर फाइव, उसके बाद यहाँ पर टू पर फाइव, पांच बराबर हो गए। आगे बढ़ते हैं, टू पर फाइव के बाद अभी यहाँ पर थ्री पर वन, तो थ्री पर वन कहाँ गया, यहाँ पर थ्री पर कोई वन दिख रहा है आप लोग को, हाँ ये रहा, थ्री पर वन भी चला गया। अब फोर पर वन, फोर पर वन कहाँ पर है, फोर पर वन दो होने चाहिए, तो एक फोर पर वन यहाँ पर है और एक और फोर पर वन यहाँ पर है, ठीक है चलो बराबर है इतना। फाइव पर कुछ भी नहीं है, सिक्स पर वन देखो, सिक्स पर वन एक यहाँ पर रहा, तो सारे वैल्यूज को ऐसे करके आप मैच कर सकते हैं। टू पर कुछ भी नहीं है, आ, देखो थ्री पर टू, तो थ्री कहाँ गया, थ्री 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 पर टू ये रहा, तो ये भी हो गया। उसके बाद डैश फिर फाइव पर टू दो बार है, तो फाइव पर टू एक बार यहाँ पर है और फाइव पर टू, फाइव पर टू यहाँ पर तो नहीं है, यहाँ पर भी नहीं है, ओके एक बार फिर से देखो ये फाइव पर टू एक यहाँ पर हो गया, फाइव पर टू एक बार यहाँ पर हो गया, डन यहाँ तक, तो ये हो गया। उसके बाद जाएंगे टू पर थ्री, तो टू पर थ्री कहाँ पर है, एक यहाँ पर है, कितने बार आना चाहिए टू पर थ्री, दो बार, टू पर थ्री कितने बार है, दो बार, तो टू के साथ थ्री यहाँ पर ये रहा। उसके बाद वन के साथ थ्री के साथ थ्री एक बार है, तो थ्री के थ्री साथ एक बार यहाँ पर कहीं तो था, थ्री के साथ थ्री ये रहा, कैंसिल थ्री के साथ थ्री। उसके बाद फोर के साथ थ्री, तो फोर के साथ थ्री को भी चेक कर लो, एक बार, तीन बार आना चाहिए, एक फोर के साथ थ्री दो बार और फोर के साथ थ्री तीन बार, ठीक है। अभी कितने बचे, एक दो तीन चार पाँच छः वैल्यू बचे, तो चलो आगे बढ़ते हैं।
फोर के साथ थ्री डन। उसके बाद ये क्या है, थ्री के साथ फोर, थ्री के साथ फोर कहाँ कहाँ पर है, थ्री के साथ ये थ्री है, थ्री के साथ फोर, थ्री के साथ फोर ये नहीं है, थ्री के साथ फोर ये एक ये हो गया, कितने चाहिए अपने को, दो, थ्री के साथ फोर डन। आगे बढ़ते चेक कर रहे हैं अपन दोस्तों, ये क्या सिक्स के साथ फोर, सिक्स के साथ फोर कहाँ पर है, सिक्स के साथ फोर ये रहा, एक ही है। उसके बाद ये तो आपने देख लिया पहले। उसके बाद ये कितना, फोर के साथ फाइव, फोर के साथ फाइव ये रहा, कितने बार चाहिए, तीन बार, फोर के साथ फाइव, फोर के साथ फाइव और फाइव के साथ वन ये रहा। सारे वैल्यूज को अपने यहाँ पर इंक्लूड कर लिया, मतलब हमारे सारे के सारे वैल्यू यहाँ पर करेक्ट है। इतना क्लियर हो गया। चलो आगे बढ़ते हैं। अब वैल्यूज को यहाँ पर पुट करता हूँ। ये वैल्यू देखो यहाँ पर वन और टू, वन टू और वन कितना हो जाएगा फोर, उसके बाद वन और टू कितना हो जाएगा थ्री, यहाँ पर कितना टू वन थ्री, थ्री और थ्री कितना हो जाएगा सिक्स, यहाँ पर टू है, यहाँ पर वन है, कितना हो जाएगा थ्री हो जाएगा, यहाँ पर कितना फाइव थ्री एट और वन नाइन हो जाएगा। सेम टू सेम यहाँ पर भी कितना हो जाएगा सेवन, यहाँ पर one two three two three और टू फाइव, यहाँ पर थ्री टू फाइव थ्री एट, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, टू और वन कितना हो जाएगा फोर, टू और वन कितना हो जाएगा थ्री हो जाएगा, वन और वन कितना हो जाएगा टू। चलो ऐड करते हैं, सात पाँच बारह, बारह और आठ बीस, बीस और पाँच पच्चीस, यहाँ पर पच्चीस हो गया। और यहाँ पर भी देखते हैं चार तीन सात, सात और छः तेरह, तेरह और तीन सोलह, सोलह और नौ और पच्चीस, परफेक्ट। तो यहाँ पर ट्वेंटी फाइव हमारा परफेक्ट आ रहा है। हमें क्या प्रिपेयर करना है, Bivariate Frequency Distribution टेबल। तो ये आपका Bivariate Frequency Distribution टेबल है। हमें और क्या निकालना है, हमें निकालना है मार्जिनल फ्रीक्वेंसी निकालना है, मार्जिनल, मार्जिनल डिस्ट्रीब्यूशन निकालना है। तो मार्जिनल डिस्ट्रीब्यूशन इतना ईजी आप लोग को सबको आएगा। तो यहाँ पर आप लोग लिखेंगे पहले x, marginal frequency of x निकालेंगे, ठीक है। यहाँ पर लिखेंगे मार्जिनल फ्रीक्वेंसी ऑफ एक्स, क्या लिखो एक्स, एक्स की वैल्यूज क्या क्या हमारे पास, टू है, थ्री है, फोर है, फाइव है और सिक्स है। तो ये आपने लिख लिया। तो थोड़ी देर पहले मैंने आप लोग को बताया था मार्जिनल फ्रीक्वेंसी कैसे लिखना है। यहाँ पर एक्स निकाल रहे हैं तो एक्स की फ्रीक्वेंसी आप लोग को लिखना है। यहाँ पर लिखेंगे एफ ऑफ एक्स। अब एफ ऑफ एक्स कहाँ पर है, देखो यहाँ पर नीचे सेवन फाइव एट थ्री टू, यहाँ लिखो सेवन फाइव एट थ्री और टू, यहाँ पर लिखो टोटल, टोटल कितना आ जाएगा ट्वेंटी फाइव। उसी तरीके से मार्जिनल फ्रीक्वेंसी ऑफ वाई निकाल सकते हैं अपन। तो यहाँ पर मैं मार्जिनल फ्रीक्वेंसी ऑफ वाई निकाल रहा हूँ, marginal frequency of Y. Same आपको टेबल रेडी करना है, एग्जैक्टली सेम टाइप का रेडी करना है। यहाँ पर ऐसे, यहाँ पर आएगा वाई, यहाँ पर आएगा एफ ऑफ वाई। अब चलो यहाँ पर फटाफट से y की वैल्यू चेक करते हैं क्या क्या है हमारे पास, वन टू थ्री फोर फाइव। तो y की जो भी वैल्यू यहाँ पर लाइन से लिख दो, वन टू थ्री फोर और फाइव, यहाँ लिखो टोटल। यहाँ पर आप लोगों को वर्टिकल लाइंस खींचनी है, इसलिए अब वैल्यूज को लिखते हैं यहाँ पर। अब वाई की फ्रीक्वेंसीज क्या क्या है, वाई की फ्रीक्वेंसी है four three six three nine, तो वन पर फोर, तो फोर थ्री, उसके बाद थ्री पर सिक्स और थ्री और नाइन, लास्ट में कितना आएगा ट्वेंटी फाइव। तो ये था आपका मार्जिनल फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन। अगर क्वेश्चन में कहीं पर भी बोलता आप लोग को ड्रॉ करना है conditional frequency when x equal to something या वाई इक्वल टू समथिंग, जिसका भी हो, तो उस तरीके से आप लोग कंडीशनल फ्रीक्वेंसी भी ड्रॉ कर सकते हैं। तो मेरे हिसाब से आप लोग को ये question number one, question number two clear है, कोई भी डाउट नहीं होगा। अगर कोई भी डाउट हो दोस्तों फटाफट से कमेंट सेक्शन में क्लियर करते हैं। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। मेरे हिसाब से ये क्वेश्चन और आप लोग को पूरी बेसिक कहानी जो मैंने आज यहाँ पर समझाई है Bivariate Frequency Distribution के ऊपर पूरी तरीके से समझ में आ गई रहेगी। बचे हुए question, question number four, five and six अपन नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। तब तक के लिए stay tune and good bye.